गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव। मैं आज आपके लिए Math के कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो Railway और ssc एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, 18 और 24 के व्युत्क्रमों के लस पे और मस पे ज्ञात कीजिए। 18 और एक बटा अठारह, तो इसका हो जाएगा 18 का हो जाएगा व्युत्क्रम एक बटा अठारह और 24 का व्युत्क्रम हो जाएगा एक बटा चौबीस। एक बटा एक बटा अठारह और एक बटा चौबीस का एलसीएम, तो एलसीएम ऊपर वाले का एलसीएम आ जाएगा, ऊपर वाले का एलसीएम आ जाएगा 1 और नीचे वाले का एचसीएफ आ जाएगा 6, तो ये आ जाएगा एक बटा छः। ये तो हो गया एलसीएम। अब अपन को निकालना है एचसीएफ। एचसीएफ आएगा एक बटा अठारह और एक बटा चौबीस, तो ऊपर वाले का एलसीएम, ऊपर वाले का एलसीएम आ जाएगा 1 और नीचे वाले का आ जाएगा, ऊपर वाले का एचसीएफ 1 और नीचे वाले का एलसीएम आ जाएगा बहत्तर, एक बटा बहत्तर। आगे देखिए स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन, दो बटा तीन और तीन बटा चार, चार बटा पाँच और पाँच बटा छः, तो दो बटा तीन, तीन बटा चार, चार बटा पाँच और पाँच बटा छः में सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी भी पहले देख लेते हैं। तीन तिया नौ, चार दूनी आठ, तीन बटा चार बड़ी है, चार चौक सोलह और पाँच तीन पंद्रह, चार बटा पाँच बड़ी है, पचम पच्चीस और चार बटा और छः चौका चौबीस, तो बड़ी हो जाएगी पाँच बटा छः। अब छोटी बिन, छोटी बिन देखते हैं, ये इससे छोटी है तो पाँच तीन पंद्रह, चार चौक सोलह, तीन बटा चार छोटी है, चार दूनी आठ और तीन तीन नौ तो छोटी हो जाएगी दो बटा तीन, तो अंतर हो जाएगा पाँच बटा छः माइनस दो बटा तीन, लघुत्तम आ जाएगा छः, क्या आ जाएगा पाँच माइनस चार बराबर एक बटा छः। आगे देखें स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, त्रिज्या आर वाले एक गोले तथा त्रिज्या आर एवं ऊंचाई टू are वाले एक बेलन का आयतन का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो गोले का आयतन, तो गोले का आयतन, गोले का, गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, चार बटा तीन पाई आर क्यूब। और बेलन का आयतन, बेलन का आयतन, बेलन का आयतन होता है pi R square H, pi R square H. गोले की त्रिज्या हो जाएगी आर और बेलन की तिर-, त्रिज्या आर और ऊंचाई हो जाएगी टू are, तो इनका आयतन का अनुपात ये हो जाएगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब।
इधर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, आर का स्क्वायर इंटू एच, एच मतलब टू are, to are, तो ये पाई से पाई चला जाएगा, पाई से पाई, पाई से पाई चला जाएगा, ये हो जाएगा चार पाई आर क्यूब बराबर चार पाई आर क्यूब बराबर ये हो जाएगा तीन रे, ये हो जाएगा तीन दूनी छः, छः पाई आ, छः आर क्यूब, छः आर क्यूब, छः आर क्यूब, ये चार बटा तीन आर, चार आर क्यूब बराबर ये हो जाएगा छः आर, छः आर क्यूब, छः आर क्यूब, तो क्यूब से क्यूब चला जाएगा, ये हो जाएगा दो बटा दो अनुपात तीन। आगे देखिए स्टूडेंट्स चौथा क्वेश्चन, यदि P और पी क्यू आर किसी कार्य को चौबीस, सोलह और बारह दिन में करते हैं, P कितने दिन में? चौबीस, क्यू कितने दिन में? सोलह, आर कितने दिन में? बारह दिन में। तीनों का एलसीएम अड़तालीस, चौबीस दूना अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, एक साथ मिलकर काम कितना है पूरा अड़तालीस, तीनों की स्पीड हो जाएगी दो प्लस तीन प्लस चार, तो अड़तालीस में तीन और दो पाँच और चार नौ, नौ, नौ पंजे पैंतालीस, कितना काम बचा? तीन बटा नौ, ये हो जाएगा पाँच सही एक बटा तीन। आगे देखिए स्टूडेंट्स पांचवा क्वेश्चन, एक घड़ी पाँच प्रतिशत हानि पर बेची जाती, यदि क्रय मूल्य बीस प्रतिशत अधिक होता और विक्रय मूल्य एक सौ पंद्रह कम होता तो इससे बिक्री में चालीस प्रतिशत की हानि होती। बिक्री में कितने प्रतिशत की हानि होती? चालीस प्रतिशत की। क्रय मूल्य अगर अपन सौ मान सौ मान लेते हैं, पहले सौ पर सौ मान लेते हैं, पाँच प्रतिशत की हानि होती तो कितने में बिकती? नाइन्टी फाइव में। नाइन्टी फाइव में। अगर अपन बीस प्रतिशत अधिक होता, एक सौ बीस अगर क्रय मूल्य होता तो कितने की हानि होती? चालीस प्रतिशत की, माइनस चालीस प्रतिशत, बारह चौक अड़तालीस मतलब सेवेंटी टू। इसके अंदर कितने का अंतर आ रहा है? तेईस का। तेईस बराबर एक सौ पंद्रह।
एक बराबर पाँच तो सौ बराबर सौ बराबर पाँच सौ। आगे देखिए स्टूडेंट्स, छठवां क्वेश्चन, एक फार्म में सत्तर प्रतिशत कर्मचारी पुरुष है। कितने कर्मचारी पुरुष है? सत्तर प्रतिशत। अगर सौ कर्मचारी है तो उनमें सत्तर तो हो गए मेल और तीस हो गए फीमेल। तीस प्रतिशत पुरुष तो सत्तर का तीस प्रतिशत, सात या इक्कीस और इसका उनचास प्रतिशत वैसे बच गए। ये तो हो गए स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति वाले चुनते हैं, ये तीस चुनते हैं और बीस मतलब इनमें से छह चुनते हैं और कितने नहीं चुनते हैं? चौबीस। तो सेवा में बने रहने वाले कर्मचारियों की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है? उनचास और चौबीस बने रहना चाहते हैं, उनचास और चौबीस, नौ और चार तेरह का तीन हासिल की, एक चार दो छः एक सात, सेवेंटी थ्री प्रतिशत। आगे देखिए स्टूडेंट्स, सातवां क्वेश्चन, सात का स्क्वायर इंटू नौ का स्क्वायर को आठ से विभाजित करने पर शेषफल क्या आएगा? तो सात का स्क्वायर इंटू नौ का स्क्वायर को किससे? आठ से विभाजित करने पर। तो सातु साता सात इंटू सात इंटू नौ इंटू नौ, तो आठ नौ सातु साता उनचास इंटू इक्यासी, ये कितना हो जाएगा? तीन हजार नौ सौ, तीन हजार नौ सौ गुणंतर बटा आठ, आठ चौक बत्तीस, आठ चौक, आठ चौक बत्तीस कितना बचा? सात, आठ घंटे चौसठ, आठ नाम बहत्तर, चार, आठ छः गु अड़तालीस, एक, कितना बचेगा? एक। आगे देखें स्टूडेंट्स, आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे छोटी भिन्न ज्ञात कीजिए। तो सबसे छोटी भिन्न एक बटा दो, तीन बटा पाँच, दो बटा सात और पाँच बटा छः, इनका तिरछा मल्टीप्लाई तीन दूनी छः, पाँच एकम पाँच, एक बटा दो छोटा है, दो दूनी चार, सात एकम सात, दो बटा सात छोटा है, सात पंजे पैंतीस, छः दूनी बारह छोटा है, दो बटा सात। आगे देखिए स्टूडेंट्स, नौवां क्वेश्चन, एक स्थिर जल में नाव की चाल तेरह किलोमीटर प्रति घंटा है, धारा की चाल चार किलोमीटर प्रति घंटा है, धारा के विपरीत, धारा के विपरीत मतलब तेरह माइनस मतलब ए माइनस बी बराबर तेरह माइनस चार मतलब नौ किलोमीटर प्रति घंटा। तो अड़सठ किलोमीटर की दूरी नौ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करने में नौ सात तिरसठ, नौ सात तिरसठ, सात सही पाँच बटा नौ, सात सही पाँच बटा नौ।
घंटा। आगे देखिए स्टूडेंट्स, दसवां क्वेश्चन, एक सम बहुभुज का आंतरिक कोण 150 डिग्री है, यह बहुभुज है तो बहुभुज का आंतरिक और बाहरी कोण का योग होता है 180, 180 माइनस 150 डिग्री, तो ये हो जाएगा 30 डिग्री। तो बहुभुज के सभी बाहरी कोणों का योग कितना होता है? 360, 360 डिग्री बटा 30 डिग्री, तो किससे बारह, बारह भुजा हो जाएगी। आगे देखें स्टूडेंट्स, ग्यारहवा क्वेश्चन, किसी राशि का दो वर्ष का साधारण ब्याज 400, यदि आर चार प्रतिशत अधिक होता तो साधारण ब्याज 400 अधिक होता, तो वह मूल राशि कितनी है? दो वर्ष का साधारण ब्याज कितना है? 400। अगर आर चार प्रतिशत अधिक होता, चार प्रतिशत, तो दो साल में कितना हो जाता? आठ प्रतिशत। तो चार सौ बटा आठ, चार सौ बटा आठ इंटू सौ, चार सौ बटा आठ इंटू सौ, आठ से पंजे चालीस, राशि कितनी हो जाएगी? पाँच हजार। आगे देखिए स्टूडेंट्स, बारहवां क्वेश्चन, एक हजार की धनराशि पर दस प्रतिशत ब्याज की दर से डेढ़ वर्ष डेढ़ वर्ष का ब्याज की गणना कीजिए। अर्धवार्षिक आधार पर की जाती है। अर्धवार्षिक आधार पर दर हो जाएगी आधी, दस प्रतिशत का हो जाएगा दस बटा दो मतलब पाँच प्रतिशत दर, और समय हो जाएगा दो गुना मतलब तीन वर्ष। तीन वर्ष का ट्रिक है तीन तीन एक, तीन तीन एक, दर कितनी है? पाँच प्रतिशत, मूलधन कितना है? एक हजार, एक हजार का पाँच प्रतिशत कितना हो जाएगा? पचास, पचास का पाँच प्रतिशत, पचास, पचास का पाँच प्रतिशत हो जाएगा दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच का पाँच प्रतिशत दो पॉइंट पाँच बटा जीरो इंटू पाँच बटा सौ, पाँच एक पाँच पच्चीस चौक सौ, पाँच एक पाँच पाँच दूनी दस, एक बटा आठ मतलब हो जाएगा जीरो पॉइंट एक सौ पच्चीस। चक्रवृद्धि ब्याज हो जाए, चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा एक सौ पचास, सात पॉइंट पाँच और जीरो पॉइंट एक दो पाँच, पाँच पाँच दो छः, एक सौ सत्तावन पॉइंट छह सौ पच्चीस, एक सौ सत्तावन पॉइंट सौ पच्चीस। आगे देखिए स्टूडेंट्स, तेरहवा क्वेश्चन, किसी वस्तु को साढ़े बारह प्रतिशत के लाभ पर चार सौ पाँच में बेचने पर कितना लाभ प्राप्त होगा?
चार सौ पाँच में बेचने पर बारह प्रतिशत, बारह पॉइंट पाँच, बारह पॉइंट पाँच होता है एक बटा आठ तो चार सौ पाँच बटा नौ इंटू आठ, नौ नौ चौक छत्तीस, नौ पंजे पैंतालीस पैंतालीस इंटू आठ आठ पंजे चालीस का ज़ीरो हासिल की चार, आठ चौक बत्तीस चार छत्तीस, तीन सौ साठ रुपए की वो वस्तु थी और बेचा कितने में? चार सौ पाँच में। लाभ कितने का हुआ है? पैंतालीस रुपए का। आगे देखिए स्टूडेंट्स, चौदहवा क्वेश्चन, अंजलि एक कार्य को दस दिन में पूरा कर सकती है। अंजलि एक कार्य को कितने दिन में? दस। बानू उसी कार्य को कितने, बानू इस कार्य को पाँच दिन में। वे एक साथ मिलकर दोनों का लघुत्तम दस, दस एकम दस, पाँच दूनी दस, पूरा काम दस। स्पीड हो जाएगी दो दो और एक तीन की स्पीड से दस बटा तीन, तीन सही एक बटा तीन दिन में। आगे देखिए स्टूडेंट्स, आगे देखिए स्टूडेंट्स, पंद्रहवा क्वेश्चन, एक वर्ताकार पहिए की त्रिज्या सात बटा चार मीटर है, पहिया बाईस किलोमीटर दूरी तय करने में कितने चक्कर घूमेगा? त्रिज्या कितनी है? सात बटा चार मीटर। तो इसकी परिधि, परिधि वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर, दो into two pi R, two pi R, दो इंटू बाईस बटा सात इंटू सात बटा चार, सात से सात, चार से ग्यारह, बाईस किलोमीटर, बाईस किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक हजार से मल्टीप्लाई बटा ग्यारह, ग्यारह से दो बार, मतलब कितने चक्कर? दो हजार चक्कर, दो हजार चक्कर। आगे देखिए स्टूडेंट, सत्रहवां क्वेश्चन, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक यात्रा में लगा समय पचास मिनट है। अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से लगा समय कितना है? पचास मिनट। अड़तालीस, अड़तालीस किलोमीटर चाल से लगा अड़तालीस बटा साठ इंटू कितना समय लगा? पचास, पचास। तो ये किससे कट जाएगा? जीरो से जीरो, छः से छः, छः आठ अड़तालीस, आठ पंजे चालीस किलोमीटर की दूरी तय की है। यात्रा का समय दस मिनट कम हो जाए, यात्रा का समय कितना? दस मिनट कम। पहले कितना समय लग रहा था? चालीस किलोमीटर। पहले कितना? पचास समय लग रहा था, अब कितना समय लगेगा? चालीस। तो पचास माइनस दस बराबर कितना समय लगना चाहिए? चालीस बटा चालीस इंटू साठ, चालीस से चालीस चला जाएगा, साठ किलोमीटर प्रति आवर। आगे देखिए स्टूडेंट्स अठारहवां क्वेश्चन, एक बस सुबह पाँच बजे आगरा से रवाना होती है। एक बस सुबह पाँच बजे कहाँ से रवाना होती है? आगरा से, आगरा से पाँच बजे। और दोपहर बारह बजे दिल्ली, बारह बजे दिल्ली पहुँचती है। एक और बस सुबह आठ बजे दिल्ली से रवाना होती है। सुबह कितने बजे? आठ बजे दिल्ली से रवाना होती है और तीन बजे आगरा पहुँचती है। आगरा कितने बजे? तीन बजे पहुँचती है। वह किस समय मिलती है? किस समय मिलती है? ये सात घंटे में ये, और ये कितने घंटे में? तीन से आठ। आगे देखिए स्टूडेंट्स उन्नीसवां क्वेश्चन, एक्स बराबर तीन माइनस रूट दो हो तो तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार का मान, तो हो जाएगा तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस चार, तीन एक्स का स्क्वायर तीन दिया नौ माइनस की जगह प्लस दो माइनस तीन दूनी छः रूट दो प्लस दो तीन माइनस रूट दो माइनस चार, तो नौ तीस सत्ताईस प्लस छः सत्ताईस प्लस छः माइनस सत्ताईस प्लस छः माइनस छः अठारह रूट दो प्लस छः तीन दूनी छः माइनस दो रूट दो माइनस चार, तो हो जाएगा सत्ताईस और छः, सत्ताईस और छः, सत्ताईस और छः दूनी बारह, बारह में चार सत्ताईस और आठ पैंतीस माइनस बीस रूट दो। आगे देखिए स्टूडेंट्स बीसवा क्वेश्चन, हल कीजिए बारह सौ निन्यानवे इंटू बारह सौ निन्यानवे, बारह सौ निन्यानवे इंटू बारह सौ निन्यानवे ये हो जाएगा तेरह सौ माइनस एक का स्क्वायर, तो तेरह सौ का हो जाएगा वन सिक्स नाइन दो जीरो का हो जाएगा चार जीरो माइनस माइनस छब्बीस सौ प्लस वन, तो हो जाएगा one six eight, one six eight seven four zero one.
आगे देखिए स्टूडेंट्स इक्कीसवां क्वेश्चन, दो सहभाज्य संख्याओं का गुणनफल 903 और उनका एलसीएम ज्ञात कीजिए। एलसीएम, तो उनका एलसीएम भी होगा, एलसीएम भी 903 ही होगा। आगे देखिए स्टूडेंट्स बाईसवां क्वेश्चन, एक बैग में 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के सिक्के का अनुपात 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे का सिक्के का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात कितना है तीन। तो 25 पैसे कितने हो जाएँगे, 25 पैसे, 10 पैसे के 20 पैसे और 5 पैसे के 15 पैसे। 25 और 15 40 और 60 जीरो साठ, तीस रुपये, तीस बटा जीरो पॉइंट साठ पॉइंट हट जाएगा, ऊपर आ जाएगा कितना सौ। ये इससे कितना आ जाएगा दो, पचास, पचास अक्स बराबर पचास। तो किसका पूछा है अपन को, पाँच पैसे के, तो तीन इंटू पचास बराबर एक सौ पचास सिक्के। धन्यवाद स्टूडेंट्स, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ज़्यादा से ज़्यादा।